इस indifferent बोहाई पूरा हम इस वीडियो में टिसके करने वाले है उसका जो टेफिनीशन है और उसका लेंगे कि वह एक टॉपलोजी होता है एक जस्ट इंट्रोड़क्टरी पार्ट आफ दिस यूजवल टॉपलोजी और इसको स्टेंडर्ड टॉपलोजी या यूकलीडियन टॉपलोजी भी का चाहिए इससे पहले हमने टॉपलोजी से रेलेटेड बहुत सारे डिसकस किया है तो प्रीज आप उन वीडियो इसको जुरूरू देगे ताकि आपका कॉंसेप्ट जो है वो अच्छे से क्लिर होगा प्रस्ट कंडिशन की एक्स और फाई इसके अंदर उने चाहिए दूसरा होता है महाँ पे आर्बिट्री यूनियन जो होता है इनके हर एलिमेंट का वो वापस इसी में कंटेंड करना चाहिए और अगर हम बात करें थर्ड प्रॉपर्टी की और थर्ड कंडिशन की मिलना चाहिए तो यह तेन उसकी प्रॉपर्टी होती है यह तेनों प्रॉपर्टी हम इस पर सैटिस्फाइब करेंगे और हम बताएंगे कि यूजवल टॉपलोजी जो सेट इफाइन होता है उसको वह भी टॉपलोजी का फॉर्मेशन करता है बैसिकली सबसे पहले हमें करने वाले हैं और यूजवल टॉपलोजी करना चाहिए यह इसका कॉंसप्ट होता है तो वही हम यहां पे सो करने वाले हैं और यूजवल टॉपलोजी जो होते है उसके अंदर हम जो यूञवर्सल सैट लेता है बिसिकली सैट एंड़ कि जिप मैं बात करता हू है तो वो सैट एक सी हहां पर एक रिया नंबर लिया जाता है तो यूजवल टॉपलोजी को हम यहां प一 नोटिक्शन से दिनोट करता है ध कि आगे मैं उसको discuss कर लूँगा, क्या कह रहा है, especially यहां पर इसमें define कर रहा है, कि phi and all those subset of r having the property for every x, यानि कि, एक set tu जो है, वो phi के साथ में r के उन सभी elements को contain करेगा, जिनकी कुछ properties हैं, कैसी properties हैं, जिन में ये neighborhood contain कर जाता है, कैने कि, वे सारे x उसके अंदर होंगे, जिसके लिए neighborhood जो होगा, वो u के अंदर contain करना चाहिए, तो tu जो है, वो basically क्या हो जाएगा, u elements ने इसके, वो कहां से आएंगे, which is subset of real number, and for every x belongs to you, for every x belongs to you, there exists at least one, एक तो ऐसा मिलना चाहिए, जिसके अंदर इसका neighborhood contain करे, at least one, ज़्यादा मिलता है, कोई दिक्कत नहीं, at least one neighborhood, at least one subset of x, or like subset of r, which is element of this t, उसके अंदर neighborhood contain करना चाहिए, या फिर ये neighborhood उसका subset होना चाहिए, okay, so this is the concept of usual topology, and now we are going to prove that, it is a, like यह जो condition हम apply करना है, और यह जो set formation हो रहा, like is it a topology or not, यानि कि simple सा हम यहाँ पर प्रूफ करेंगे, उन तीन conditions को, सबसे पहले हम बात करता है, यहाँ पर t1 condition, t1 condition क्या सो करता है, कि आप अगर किसी topology को define कर रहे हैं, i यानि कि empty set, and set itself, यानि कि R यहाँ पर उसके अंदर बिलॉंग करेगा, तो हमें क्या करना है, to show, हमें शो क्या करना है, कि 5 and real number are contains, और we can say belongs to, ओके, are belongs to this T, वो इस यहाँ से belong करने चाहिए, यह हमें यहाँ पर प्रूव करना है, कैसे प्रूव करेंगे, यहाँ आपको कह रहा है कि, यह जो real number की जो topology है, वो define this पर हो रही है, sorry, यह जो topology है, T, U, यह T, U एक set है, define हो रहा है, कैसे define हो रहा है, T, U के हरे element, taking element U, let U belonging to T, and U belongs to real number, अब topology जो होता है, वो एक open set से मिलके बना होता है, और we know that, R is an open set, R एक open set होता है, तो कि उसका neighbor root हरे एक के अंदर contain करेगा, और 5, it is empty set, empty set में कोई element है ही नहीं, तो आप उसके neighbor root के बारे में बात करेंगे ही नहीं, इसका मतलब अगर मैं ऐसा कहता हूँ, element ही नहीं है, तो neighborhood की बात ही नहीं आएगी, तो इसको हम उसके अंदर consider कर सकते हैं, लेकिन जब मैं बात करता हूँ, for every x belongs to R, there exists epsilon greater than 0, because it is an open set, so x minus epsilon and x plus epsilon, पूरा किसमें contain कर जाएगा, इस u में contain कर जाएगा, तो कि इसकी definition को satisfy करेगा, it means R is an open set होने की वज़े से, हम ऐसा लिख सकते हैं, और अगर R open set है, तो यह जो इसका ने बरूड है, वो u में contain कर जाएगा, जो कि इस condition को satisfy कर लेगा, तो हम यहां पर इसको क्या कहेंगे, it is just like R inside, or we can say R inside the topology, और the set, which is not topology yet, it is at TUP, इसके अंदर R contain कर जाएगा, तो हम बात करते हैं T2, like intersection की बात करेंगे, which is finite intersection, हम यह इसकी बात करेंगे, finite intersection, basically finite intersection की बात करेंगे, finite intersection हम क्या लेंगे, let us assume that A1 and A2 are belonging to topology T, और we can say that, correctly we can't say, wait, okay, is thus like these are the elements of U, and U is element of topology, हमने पहले भी कंसेलर किया है, कि U जो हो क्या है topology, U जो हो जो हो topology के elements, हमने A1 and A2 कोई सबसेंगे, now, अगर मैं A1 intersection A2, अब मैं क्या सो करना है, to show, क्या सो करना है, A1 intersection A2, A1 intersection A2, मैं भी neighborhood contain कर जा, it means हमें क्या सो करना है, for every, x belongs to A1 intersection A2, there exists a neighborhood of x minus epsilon, x plus epsilon contain in A1 intersection A2, यह हमें यहाँ पर show करना है, जो कि clearly हमें दिख रहा है, बज हम finite interval की बात कर रहा है, sorry, finite intersection की बात कर रहा है, okay, now, we are going to prove this, and we can easily prove, कैसे प्रूव करेंगे, there are two cases, first case क्या हो जाएगा, if A1 intersection A2 is 5, अब वो 5 हो गया, and we have proved, what that 5 inside the topology, अगर ऐसा हुआ, कि intersection में कोई element नहीं आ है, तो obviously वो उसके अंदर प्रिजेंट होगा, second case, if A1 intersection A2, not an empty set, means it contains, it contains some x और 1 x, belonging to A1 intersection A2, यह किसी A1 intersection A2 बें बिलोंग करेगा, तो इसका मतलब क्या हुआ, intersection में आ रहा है ना, इसका मतलब हर एक set में आएगा, तो x जो होगा वो A1 में भी आएगा, and x जो होगा वो A2 में भी आएगा, now, हम क्या कहा रहे हैं, कि यह A1 A2 जो है, कि किसके अंदर सा रहे हैं, u सा रहे हैं, और u basically क्या है, t से बिलोंग कर रहे हैं, तो t की definition क्या कहती है, इसके अंदर intersection हो, it means, इसको मैंने एक interval i x लेट कर लिया, तो यह जो i x interval होगा, और वी जो इसके लिए भी true होगा, और इसके लिए भी true होगा, और लाइक बिलोंग लिखो यह contain, contain लिखना सदा ठीक रहेगा, i x contain in a2, तो यह अगर इन दौनों में आ रहा है, because of this x, यह x दौनों बिलोंग कर रहा है, और by a1 and a2, और यह कहां से आ रहे हैं, tu से आ रहे हैं, set tu से आ रहे हैं, तो इसके अंदर हरे एक कही निबरूट होगा, अब वापस यह दौनों में आ रहे हैं, so conversely we can write, i x का, वो contain करेगा, a1 intersection में, और यही हमें प्रूब करना था, finite intersection, okay, now we are going to discuss the third one, third property is basically, third property, third property is basically, inter, union, arbitrary union, arbitrary union के हम बात करेंगे, basically arbitrary union की जब बात करेंगे, तो we have to define an indexing set, because of that हम वहाँ पे, index के तुरू चलेंगे, index के तुरू हम यहां से चलेंगे, okay, index के तुरू जब हम यहां से चलेंगे, तो उस case के अंदर हमें क्या करना पड़ेगा, indexing set को define करना पड़ेगा, okay, indexing set कैसे define होगा यहां पे, indexing set means, आप कोई भी एक set लेर होगा, या फिर आप natural number कह सकते हो, simple, okay, आप natural number कह सकते हो, और like, जो one से start होगा, और n तक चलेगा, इस type साब कह सकते हो, okay, तो हम उसे यहां पर प्रूव करने वाज़ेगा, ऐसे प्रूव करेंगे, उसको प्रूव करने के लिए हम क्या लिखेंगे यहां पर, okay, हम यहां पर लिखेंगे कि, lambda belongs to an indexing set, it is a indexing set, और we can say that, it is just a natural number, लोगी बन से start होगा, indexing बन से लेंगे, then हमें so क्या करना है, so that, so क्या करना है हमें, show करना है, union of, union of lambda, और किसके लिए a lambda, और all a lambda belongs to you, और यह पूरा का पूरा कहा आना चीए, यू मा आना चीए, यह पूरा you से बिलोंग करना चीए, और यह पूरा you से बिलोंग करेगा, it contain in, union जो होगा पूरा कहाँ contain करेगा, उस topology, और जिसकों topology set कहेंगे, उसके अंदर contain करेगा, so I am taking x belongs to a lambda, तो कि कोई इसका element है, for some, lambda belongs to indexing set, capital lambda, अब अगर मैं यहाँ पर open set के, open interval की बात करता हूँ, तो at least जब एक x हो है, वो इसके अंदर आ रहा है, एक x हो है, वो ऐसा लिख सकता है, if x belongs to a lambda, it means, it can be present in the union, can be present in the union, क्योंकि union में जरूरी नहीं है, कि हर set के अंदर वो element होगा, तो वो union में आएगा, it is not necessary, किसी भी एक में अगर वो हो गया, at least one में, यह इतने सारे set है, अगर वो किसी भी एक में हो गया, तो वो इनके union में present होगा, बट अगर intersection में लाना है, तो इन सब में वो element present होना ची, तब ही वो intersection मागा, you are getting my point, तो basically यहां पर क्या हो जाएगा, ऐसा अगर हो रहा है, x belonging to a lambda, किसी भी a lambda, for some a lambda, some, कुछ हो सकता है, एक हो सकता है, बट एक से जादा होना ची, sorry, at least one होना ची, or we can say that, at least, at least, we can say that, at least one, at least one होना ची, okay, उस case में क्या लिखेंगे आपे, at least one होना ची, उस case में ची ता लिख देंगे, यह जो neighborhood है, it is an open set का concept हो जाएगा, और हो हरे एक में contain कर रहा है, हरे एक में contain कर रहा है, it means open interval, at s x belonging to a lambda, it means, that x belonging to u lambda a lambda, तो सारे union बिलॉग करेगा, and it is an open set, क्योंकि, definition वही कैती, topology जो जनेरेट करे, open set, और we can say that, x minus epsilon, और x plus epsilon, which contained by a lambda, और यही पूरा का पूरा intersection मा, इसी को हम i x से represent कर रहा है, i x contain in a lambda, और we can say that, i x contained in some union, u lambda, lambda capital lambda, और यह यू, पूरा किसमें आजाएगा, it contained in topology, वापस क्या हो गया, containing topology t, और by these three property, we can say that, by t1, t2, and t3 property, we can say that, tu is a topology, a topology generate, under the condition of this neighborhood, that's why, we will say it, or we can say it, by it is a usual topology, okay, so this is the concept of usual topology, और इस type से मैं, हमने इसको पूरा पूरूब करना कोशिश किया, I hope आपको इसका पूरूब जो है, वच्छे से clear वा होगा, तो थास्वर वाचिंग मैं वीडियो, keep watching mx maths, इसी टापके पूर मूर वीडियो के लिए, हमारे चनल को स्क्राइब करें, थैंक्यू,